Subscribe PRIYANKA DCV YouTube channel. Yes, आज हम बनाएंगे पुलाव और आप देख सकते हैं कितना टेस्टी और यम्मी हमारा पुलाव बनके तैयार हुआ है और इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो कैसे, तो चलिए देखते हैं। और ये हम नॉर्मल चावल से बनाए, ये भी नहीं कि आपको बनाने के लिए राइस बासमती वाला चावल चाहिए, लंबे वाला बिल्कुल भी नहीं। जो रेगुलर आप घर में इस्तेमाल करते हैं नॉर्मल चावल ना, उसी से आज हम पुलाव बनाएंगे। तो चलिए देखते हैं इस पुलाव को बनाने में क्या क्या लगने वाला है। हेलो फ्रेंड, मैं प्रियंका, PRIYANKA DCV YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप लोग को दिल से शुक्रिया अदा मुझे इतना प्यार और सपोर्ट देने के लिए और अपना इंपॉर्टेंट टाइम देने के लिए। और आप लोग के वजह से ही हम आप लोग के सामने आज बैठे हुए हैं और आप लोग से बात कर रहे हैं और आप लोग के सामने आप लोग मुझे देख पा रहे हैं, क्योंकि आप लोग मुझे इतना प्यार और सपोर्ट और अपना इंपॉर्टेंट टाइम नहीं देते तो मेरे तक यहाँ तक पहुँचना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन था। कुछ मेहनत मेरा भी था और कुछ मेहनत आप लोग भी किए, इसकी वजह से हम यहाँ तक पहुँचे। तो चलिए देखते हैं आज कैसे बनाने वाले हैं हम लोग नॉर्मली चावल से पुलाव, और बहुत ही टेस्टी बनता है। आपको कोई बासमती चावल खरीद के बाहर से नहीं लाना पड़ेगा। वीडियो पसंद आने पर आप लोग से एक रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब अपने PRIYANKA DCV को करना बिल्कुल भी ना भूलिए। तो चलिए इसे स्टार्ट करते हैं बनाना। तो इसे बनाने के लिए पहले लेंगे प्रेशर कुकर और इसमें डालेंगे एक बड़े चम्मच से भर के, यानी एक करछी से बोले तो एक करछी देसी घी डालना है। उसमें हम पुलाव बना के तैयार करेंगे। इसको अच्छे से प्रेशर कुकर में पहले एक बार घुमा लेंगे और जैसे हल्का सा मेल्ट हो जाएगा तो इसमें डालेंगे एक चम्मच भर के जीरा और थोड़ा सा तेजपत्ता और दालचीनी, लौंग, इलायची, ये सब इसी में डाल देंगे। इससे जो होता है ना पुलाव का टेस्ट ही बहुत ही अच्छा आता है। आप चाहें तो बिना कुकर का भी आप पुलाव बना सकते हैं, पर हम बनाएंगे प्रेशर कुकर में। ये बनता बहुत जल्दी और बहुत ही टेस्टी लगता है। ज़रूरी नहीं है, कितने लोग कमेंट करते हैं कि क्या मेरे पास बासमती चावल नहीं है तो हम पुलाव नहीं बना सकते। जी हाँ, बिल्कुल बना सकते हैं, बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपको बनाने के लिए बासमती ही चावल चाहिए। अक्सर हम कभी कभी बासमती चावल से हम पुलाव बनाते नहीं, तो अक्सर हम नॉर्मल चावल से ही पुलाव बनाते हैं घर पर। बहुत ज़्यादा टेस्टी भी बनता है और हेल्दी भी होता है। तो चलिए वही करेंगे आज। तो पहले अच्छे से जीरा को भून लेंगे और थोड़े से जो खड़े मसाले डाले थे, उसके बाद हम नॉर्मल वाला चावल लेंगे। इसको हम धो लिए थे, धो के पहले पानी से इसको निकाल लिए थे और कुछ इस तरीके का हमारा नॉर्मल चावल दिख रहा है। आपको इसे भिंगा के बिल्कुल भी नहीं रखना है। जो बासमती चावल होता है उसे हम भिंगा के रखते हैं, पर जो नॉर्मल चावल आप सोन, सोनम चूर और नटिया इसे कच करके जो चावल होते हैं जो हम लोग नॉर्मल खाते हैं डेली, उस चावल को बस आपको धोना है जितना आपको बनाना है, और धो के बस उसको तुरंत ही हम कुकर में डाल देंगे। ऐसा नहीं कि आप उसे भिंगाना है, बिल्कुल भी नहीं। तो यहाँ पे दो गिलास हम चावल लिए थे और चावल को अच्छे से धो लिए हैं। तो यहाँ पे हम चार गिलास पानी का इस्तेमाल करेंगे, यानी दो गिलास चावल लेंगे तो चार गिलास पानी का इस्तेमाल करेंगे। अगर आप बहुत अच्छा बनाना चाहते हैं चावल बिल्कुल खिला खिला, तो थोड़ा सा पानी का क्वांटिटी कम कर दीजिएगा। अगर आप दो गिलास चावल ले रहे हैं तो आपको साढ़े तीन गिलास पानी करना है, इस बात का ध्यान दीजिएगा। क्योंकि जो हल्का चावल पुराना होता है ना, जो हल्का चावल पुराना हो जाता है उसमें पानी का क्वांटिटी कम लगता है, और जो नए वाले चावल होते हैं उसमें पानी का क्वांटिटी ज़्यादा लगता है। इस बात को हमेशा ध्यान में रखिएगा। तो इसलिए थोड़ा सा पानी कम कर दीजिएगा तो आपके चावल जो है बिल्कुल खिले खिले बनेंगे, और थोड़ा सा पानी ज़्यादा कर दीजिएगा तो हल्का चिपचिपा चावल बन सकता है आपका। तो इसलिए अगर पुराने वाले चावल आप ले रहे हैं जो नॉर्मली इस्तेमाल करते हैं तो उसमें थोड़ा सा पानी का क्वांटिटी कम कर दीजिएगा, और नए चावल ले रहे हैं तो उसमें पानी का क्वांटिटी बढ़ा दीजिएगा। पर नए चावल से अगर हम पुलाव बनाते हैं ना तो उतना अच्छा नहीं बनता है, चिपचिपा बनता है। तो पुराना ही चावल लेने की कोशिश करिएगा, उससे जो है पुलाव बिल्कुल खिला खिला बनता है।
और इसे हम दो मिनट के लिए देसी घी के साथ और मसाले के साथ भून लेंगे। भूनने के बाद इसमें हम डालेंगे पानी। तो हम इस कटोरी से माप के लिए थे, इसी कटोरी से माप के हम पानी लेंगे। अगर आप गिलास से माप के लिए हैं तो उसी गिलास के माप के आपको पानी लेना है। और पानी डालने के बाद सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद इसका ढक्कन लगा देंगे। और हमारा जो है बहुत ही टेस्टी, यम्मी, हेल्दी पुलाव बनके तैयार हो जाएगा। इसी तरीके से आप भेज पुलाव बना सकते हैं, नॉन वेज पुलाव बना सकते हैं, अब बहुत ही टेस्टी बनता है। आप सब सब्जियों को मिक्स करके भी पुलाव बना सकते हैं और बनाना बहुत ही आसान है। इस पुलाव को एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा मेरे कहने पे। ज़रूरी नहीं है कि आपको बासमती चावल खरीद के लाना है और उसका पुलाव बनाना है, ये बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। आप नॉर्मल चावल से भी पुलाव बना सकते हैं और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। यकीन नहीं हो रहा है तो एक बार ट्राई करिएगा, खुद आपको पता चल जाएगा। ज़रूरी नहीं है कि आपको पैसा हमेशा बर्बाद करके नॉर्मली चावल से नहीं बना सकते, आपको बासमती चावल बनाना। बासमती चावल से बनाने से ये होता है, अगर हम पुलाव बनाते हैं तो देखने में बहुत ही अट्रैक्टिव लगता है और वो लंबा लंबा और खिला खिला चावल बनता है। और नॉर्मली चावल से हम बनाते हैं तो वो भी हम आपको दिखाएंगे उसका रिजल्ट, और आप आगे भी देख के समझ गए होंगे कितना खिला खिला बना हुआ था। बस एक सीटी आने तक इसको पकाएंगे और ठंडा होने के बाद इसका हम ढक्कन खोल के इस तरीके से हमारा चावल का जो पुलाव है बन के तैयार हो गया। इसमें आप चाहते तो ड्राई फ्रूट भी ऐड कर सकते थे, पर हम सिंपल बनाना बताएं कि हर कोई बना सके विदाउट ड्राई फ्रूट का। ड्राई फ्रूट का अगर आप नॉर्मल चावल से बनाना पुलाव देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और ये देखिए बिल्कुल एक एक दाना हमारा खिला खिला पुलाव का बना हुआ है और ये नॉर्मली चावल से बना हुआ है, फिर भी देखने में कितना सुंदर लग रहा है ना, आप देख के ही समझ गए होंगे। तो आप इसे पनीर के साथ, लच्छे पराठे के साथ भी आप इसे खा सकते हैं। लच्छे पराठे, पुलाव और पनीर की सब्जी आप इसे खा सकते हैं। दाल मखनी के साथ, मटर पुलाव के साथ खा सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आपको ये नॉर्मल चावल से पुलाव कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। और आप लोग भी नॉर्मल चावल से पुलाव बनाते हैं तो कैसा लगता है खाने में। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और अपने PRIYANKA DCV YouTube channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। और अपना ढेर सारे प्यारे प्यारे सपोर्ट करिएगा इसी।